अस्सलाम वालेकुम जी। So we are done with the logo design और अब हम लोग इस logo design को प्लेस करेंगे एक मॉकअप के ऊपर। सो, यहाँ पे ग्राफिक बर्गर से एक टेम्पलेट, एक मॉकअप आप डाउनलोड कर सकते हैं। So let's write here bottle और इसके बाद आपके पास कुछ मॉकअप्स आएंगे, इसमें से जो भी रेलेवेंट मॉकअप है प्रोडक्ट से रिलेटेड आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे water bottle mockup already download किया हुआ है और उसको मैंने फ़ोटोशॉप में ओपन किया हुआ है। सो मॉकअप कैसे क्रिएट किए जाते हैं इसको भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं। सो, इसके हम लेयर्स में जाते हैं और यहाँ से जाके इस पर डबल क्लिक करते हैं, इस प्लेस होल्डर को ओपन करते हैं और इस फाइल को रिप्लेस करते हैं। ठीक है, इसको अपने लोगो के साथ रिप्लेस करते हैं। सो, वापस आते हैं Illustrator के अंदर और यहाँ से अपनी जो लोगो है उसको सेव करते हैं पहले। तो मैं एक और आर्ट बोर्ड क्रिएट कर रहा हूँ। ठीक है जी। इसके बाद हमने इस logo design को फाइनलाइज़ किया है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसको हम यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। ठीक है, इस सर्कल को रिमूव करते हैं, इसको रिसाइज़ करते हैं। ठीक है जी। और इसके बाद जो हमारे पास फॉन्ट है इसको आउटलाइन कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हम आर्ट बोर्ड यूज़ कर रहे हैं that is second art board. ठीक है, और इसके बाद जी हम फाइल में जाते हैं, एक्सपोर्ट में जाते हैं, एक्सपोर्ट एज़, इसको जी डेस्कटॉप एक्सपोर्ट करते हैं, हमें पीएनजी ही चाहिए। सो इसको लिखते हैं जी यहाँ पे वीरू logo design पीएनजी और आर्ट बोर्ड हमने इसको देना है सेकंड। इसको सेव करते हैं डेस्कटॉप के ऊपर और वापस फ़ोटोशॉप में जाते हैं और इस फाइल की जगह पे, इस लेयर की जगह पे अपने लोगो को प्लेस करते हैं। सो मैंने इसको ओपन किया, इसको मैं ड्रैग करता हूँ और इसको यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, इसको आप इसकी रिक्वायर्ड जगह पे प्लेस करें, इसको कमेंट करें। So I think we are good. इसके बाद यहाँ से जाके डॉट पी एस पी फाइल को सेव करते हैं और वापस अपने मॉकअप की तरफ आते हैं। तो ये उसने जो लोगो था बाय डिफ़ॉल्ट उसको रिप्लेस कर दिया हमारे वीरू जो हमने logo design किया था, और ये मॉकअप इस वक्त आपके सामने है। ठीक है, तो लेयर्स में जाके आप मज़ीद भी देख सकते हैं। Yes, you can change the colour, आप इसका बैक साइड जो कलर है वो भी चेंज कर सकते हैं। इस लेयर का कलर अगर चेंज किया जाए तो कैप का कलर आप चेंज कर सकते हैं।
ठीक है, इस लेयर में जाके तो यहाँ पे और डिफरेंट ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल बॉटल में जाते हैं तो यहाँ पे जाके आप मज़ीद कुछ लेयर्स को हाइड एंड सी करके देख सकते हैं और उसके बाद आप इस मॉकअप को सेव कर सकते हैं। आई थिंक जो रिफ्लेक्शन है ये बिल्कुल जो बॉटम पे है, ठीक है। इसके बाद हम फाइल में जाते हैं, सेव एज़ में जाते हैं और इसको डेस्कटॉप पे मॉकअप को सेव करते हैं। जेपैग के अंदर सेव द फाइल और डेस्कटॉप पे जाके इसको ओपन करके देखते हैं। So this is the mockup of the logo that we have created और कुछ इस तरह से आप क्लाइंट के साथ शेयर कर सकते हैं। इसको मज़ीद बेहतर किया जा सकता है, इसके आप मल्टीपल वेरिएंट्स बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने ग्राफिक बर्गर से ही मॉकअप डाउनलोड करना है, आप गूगल में जाके water bottle mockup लिखें और वहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ बहुत सारे फ्री मॉकअप्स मिलेंगे। आप किसी भी मॉकअप को डाउनलोड कर सकते हैं और फ़ोटोशॉप में जाके अपने logo design को प्लेस कर सकते हैं। So this is the most important thing कि जब भी आप क्लाइंट के साथ अपने logo design को शेयर करें या आप कहीं पे अपने logo को प्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो उसको मॉकअप की फॉर्म में प्रेजेंट करें। सो फ़ोटोशॉप में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप सिर्फ इस बॉटल को सेव करना चाह रहे हैं, सो यहाँ पे आपको इसका जो बैकग्राउंड कलर है उसको आप लोग हाइड कर लें, जो इसकी रिफ्लेक्शन है आप उसको ऑफ कर दें, ठीक है। अब आप इस बॉटल को सेव कर सकते हैं। सो इस बॉटल को कैसे सेव किया जा सकता है मज़ीद इसमें से देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल शेडोज़ हैं, शेडोज़ हमें चाहिए, शेडोज़ के बगैर काम नहीं चलेगा, ठीक है। मैं फ़ाइल में जाता हूँ, सेव एज़ में जाता हूँ और यहाँ से जाके अब हम जेपैग नहीं सेव करते, हम पीएनजी सेव करते हैं और इसकी पीएनजी सेव करते हैं और इसको Illustrator में ओपन करके देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं, ठीक है। तो ये उसने हमें बॉटल सेव करके दी, आप इस बॉटल को भी कहीं पे यूज़ कर सकते हैं। So this is how actually you can create the mockups और इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जब भी आप कोई logo design करते हैं, जब आप उसको अपने पोर्टफोलियो पे प्रेजेंट कर रहे हैं तो अपना पूरा प्रोसेस शेयर करें जो वेरिएंट्स आपने क्रिएट किए और उस जो मॉकअप्स हैं, ताकि वो logo कैसा नज़र आता है किसी प्रोडक्ट के ऊपर, that is very important. So this is how you can actually create the logos और this is the this was the actual process. जब भी आप कोई logo design करें उसको पूरे प्रोसेस से लेके चलें। I don't think so that this is the best logo that we have created, इसे बेहतर भी बनाया जा सकता था, लेकिन मकसद ये था कि आपके साथ प्रोसेस शेयर किया जाए और इस प्रोसेस के बाद एंड रिजल्ट्स को किस तरह से प्रेजेंट किया जाता है। So this was all about the logo designs. इसके बाद नेक्स्ट लेसन्स के अंदर मैं आपसे कुछ यूज़फुल चीज़ें डिस्कस करूँगा कि अगर आप मज़ीद logo designs को सीखना चाहते हैं और इसके जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं इंस्पायरेशन के लिए वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा and those would be very helpful for you. इसके बाद हम नेक्स्ट मॉड्यूल में किसी और टॉपिक पे बात शुरू करेंगे। So see you in the next lesson. Thank you so much.